ज्यान वर्दक GK वीडियो बै आर्वी GK वर्ल्ड पहला प्रस्ण भारत की किस चटान स्रिंखला को खनिज्यों का भंडार कहा जाता है आपके आप्शन से अर्कियन चटान स्रिंखला, धारवार स्रिंखला, उदप्पा स्रिंखला, विंद्य स्रिंखला सही उत्तर है धारवार स्रिंखला अगला प्रशन जम्मु कस्वीर में उदी बाध किस नदी पर इस्थित है आपके आप्षेंस हैं A. व्यास नदी B. चिनाव नदी C. रावी नदी D. जहलम नदी सही उत्तर है जहलम नदी अगला प्रस्न कावेरी नदी का उद्गम कहां से होता है आपके आप्षेंस हैं A. अमर कंटक के पठार B. महावलेश्वर C. ब्रह्मगिरी पहाडियों से D. त्रवक पहाडियों से सही उत्तर है ब्रह्मगिरी पहाडियों से अगला प्रस्न हैली धुमकेतु कितने वर्ष बाद दिखाई देती है आपके आप्षेंस हैं A. 46 वर्ष B. 31 वर्ष C. 86 वर्ष D. 74 वर्ष सही उत्तर है 76 वर्ष अगला प्रस्न निमलिखित में से किस सहर से होकर नत्रावती नदी बहती है आपके आप्षेंस हैं B. मंगलूर C. कारवार D. वेंगलूरूर सही उत्तर है B. मंगलूरूर अगला प्रस्न निमलिखित में से कौन सा स्थान जैन धर्म से संबंधित है आपके आप्षेंस है सवल बेल गोला B. पाली तामा C. खंडगिरी D. रत्नगिरी सही उत्तर है रत्नगिरी अगला प्रस्न दामोदर नदी का उजय निमलिखित में से किस अस्थान से होता है आपके आप्षेंस है A. विरत हिमाल B. कुमाव हिमाले C. सहद्री पाहडियां D. छोटा नागपूर सही उत्तर है D. छोटा नागपूर अगला प्रस्न दामोदर निमलिखित में से किस नदी का उद्गमस्तान महा बलेश्वर में है आपके आप्षेंस है A. कावेरी B. कृष्णा C. ताप्ती D. नर्मदा सही उत्तर है B. कृष्णा अगला प्रस्न इनमें से कौन सी नदी दक्षिन भारत की गंगा भी कही जाती है आपके आप्षेंस है A. कावेरी B. तुमघद्रा C. गोदावरी B. कृष्णा सही उत्तर है C. गोदावरी यदि यह वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक और शेयर करें अगर आप पहली बार देख रहे हैं तो इसे सब्सक्राइब